दोस्तों टीआरएस हिंदी का highlights channel TRS clips Hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। अब जो पेशेंट्स आपके पास आते हैं, जो फाइनल स्टेज तक पहुंच जाते हैं, बड़ा ट्यूमर हो चुका है, आप फिर निकाल रहे हो, उन सब में आपको एक कॉमनैलिटी तो दिखी होगी अदर देन स्मोकिंग। आपने कहा कि 80% स्मोकर्स होते हैं,
स्मोकर यानी रिलेटेड टू टोबैको, गुटखा, टोबैको, कहीं ना कहीं।
गुटखा,
तो कई लोगों को पूछा जाता है तो बोलते हैं नहीं सिगरेट हम लोग पीते थे कॉलेज के डेज में, चेन स्मोकर थे, लेकिन दस साल से छोड़ दिया। बट उसका कोई लेना देना नहीं। एक बार स्मोकिंग किया तो you are prone to become, हाँ, सो वन एंड वहाँ पे भी डब्ल्यू एच ओ ने क्लियर ले दिया है less than five cigarettes per day is not as much as risk जो पाँच सिगरेट से, इसका मतलब है सिगरेट नहीं पीना चाहिए।
हैं
बट ये अभी जो जिसका है तो वो एक डब्ल्यू एच ओ का खुद का लिखा हुआ है, लेकिन स्मोकिंग करना ही नहीं चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
जी, ओके। um, कॉमनैलिटी क्या दिखती है इन सारे पेशेंट्स में जिनको एडवांस कैंसर हो जाता है? कुछ कॉमनैलिटी दिखती होगी आपको as a doctor.
कॉमनैलिटी ऐसा है कि पहले स्टेज में जब दिखता है तो डर के वजह से, फाइनेंशियल कारण के वजह से ये लोग अप्रोच नहीं करते। ओनली दस परसेंट लोग ऐसे रहते हैं जिनका diagnosis अनफॉर्चुनेटली Stage 4 में हो जाता है, उनको कुछ भी सिम्टम्स नहीं रहते और डायरेक्टली उनका ट्यूमर इतना एग्रेसिवली ग्रो कर रहा है कि उनको समझने के पहले ही चौथे स्टेज में जाता है। लेकिन नाइन्टी परसेंट में ये साइंस रहते हैं लेकिन आप देखते नहीं हो, और ये एंजाइटी के वजह से होता है या स्ट्रेस की वजह से होता है या फाइनेंशियल कंडीशंस के वजह से होता है या लगता है कि बाबा अपने को ऐसा निकला तो क्या होगा, लेकिन समझते नहीं कि रुकने से आप स्टेज बढ़ा रहे हो। अगर पहले आते तो पैसा भी कम खर्च होता और ट्रीटमेंट भी इजीली हो जाते। तो काफ़ी लोग फाइनेंशियल स्ट्रेन के वजह से कि उनको लगता है एक बार कैंसर की झमेले में पड़ गए तो बस तीस चालीस लाख तो गए आपने, ऐसा नहीं है।
Stage 1 to 4 के बारे में बताइए सर।
एक्चुअली कोई भी Cancer Stage 1 या 2 में आए तो आज कोई भी कैंसर ले लो, कोई भी, यानी ऊपर से नीचे तक, मुंह का कैंसर ले लो, ब्रेस्ट का कैंसर ले लो, कोई भी फेफड़े का कैंसर ले लो, फर्स्ट और सेकंड स्टेज में नाइन्टी परसेंट सर्वाइवल है। ये आज का कैंसर का सक्सेस स्टोरी है, नाइन्टी परसेंट सर्वाइवल है। और टेस्टिस का कैंसर या ओवरी का जो कैंसर है उसमें तो हंड्रेड परसेंट सर्वाइवल है। So first and second stage में आप आते हो तो दस में से नौ पेशेंट ठीक होते हैं। तो अपनी जिम्मेदारी है कि फर्स्ट और सेकंड स्टेज में डायग्नोसिस करें।
एक मिनट सर, साइंटिफिक तरीके से देखा जाए तो जो हमने कहा कि कैंसर बेसिकली आपके खुद के सेल्स की मल्टीप्लिकेशन होती है।
बराबर है, बराबर।
जैसे अगर बहुत ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन हो गई उसका ये मतलब है कि कैंसर हो रहा है।
उसका भी एक रूल है, हर कैंसर सेल जब आपको एक कैंसर एक सेल बढ़ता है तो एक का जब दो होता है उसके लिए दो या तीन हफ्ते लगते हैं। तो आप समझ लो कि और एक मिलियन सेल्स लीड्स टू एक सेंटीमीटर का ट्यूमर। एक सेंटीमीटर का ट्यूमर बनाने के लिए अपने को दस लाख पेशियां चालू है और इसका डुप्लीकेशन होने के लिए पंद्रह दिन लगता है। सो दो सेंटीमीटर का जब होएगा वो पंद्रह दिन में होएगा।
इस मल्टीप्लिकेशन की वजह आई नो कि लाइफस्टाइल है, बट साइंटिफिक बायोलॉजिकल तरीके से देखा जाए तो एग्जैक्टली क्या हो रहा है उन सेल्स में?
वो वो सेल्स में जैसे उनको इतना पावर मिलता है कि जो बॉडी के कंट्रोल में नहीं रहते, and they grow at a faster level. It is like amoeba, it is like corona virus. Virus क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि वो इम्यूनिटी कम है, इम्यूनिटी नहीं है, उसको मारने की शरीर में क्षमता ही नहीं है, और वो क्षमता कम करने का काम जो है वो टोबैको करता है। कई लोगों में जीन्स होता है, जेनेटिक कारण भी होता है कि जेनेटिक वजह से आपकी वो सेल्स को मारने की क्षमता ही कम हो जाती है। तो ये जो स्मोकिंग और टोबैको हैबिट्स है वो आपकी इम्यूनिटी कम करते हैं, तो वो उनको मारने का जो आपको पावर चाहिए, जो आपकी आर्मी उसको मारना चाहिए, वो नहीं मारती, तो वो बढ़ते जाता है।
मतलब मेरे जैसे इंसान में, मैं बहुत हेल्थ का ख्याल रखता हूँ तो मेरी इम्यूनिटी भी हाई है, बीमार कम होता हूँ, पर क्या मेरे अंदर भी कैंसर सेल्स हैं?
हाँ, हाँ, नहीं, नहीं, नहीं। कैंसर सेल्स यानी नॉर्मल सेल्स है जो कैंसर के जैसे बढ़ सकते हैं। जैसे मैंने बताया, तीस साल is not a small duration of my career. तीस साल में मेरा meaning we can count the numbers, इतने कम एथलीट्स और जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, हेल्थ प्रोफेशनल नहीं जो अपने अरब अच्छी तरह से देखते हैं और जिनकी आदतें अच्छी हैं, उनको कैंसर मैंने देखा ही नहीं है। I am not treated a person जो जिम में रोज जा रहा है, I am not treated इस पर्सन की इज़ वेरी वेरी फेस्टिडियस कि क्या खा रहा है रोज का, नहीं होता है, बहुत कम लोगों में होता है।
ओके। um, पता है मेरे को 16 साल की उम्र में एक गॉल स्टोन हो चुका था कि मैं ख्याल नहीं रखता था अपनी लाइफ से, हर दिन फास्ट फूड खाता था, हर दिन।
<laughs>
16 साल की उम्र में इतना पेनफुल गॉल स्टोन हुआ, इतना दर्द हुआ, इतना दर्द हुआ, मेरे हड्डियाँ भी टूटे हैं लाइफ में, मैं जूडो प्लेयर था, पर जो पेन मुझे गॉल स्टोन की वजह से हुआ, एक वेकअप कॉल था 16 साल की उम्र में। तब से लेकर आज तक मैंने पूरी लाइफ को फिक्स कर दिया।
करेक्ट है,
It's been the best thing. I feel कि जब आपकी एजिंग एकदम स्लो हो चुकी है, it's some positive sign.
it is, it is, it is actually मेरा तो कहना है love yourself, love your body.
Okay.
Ninety percent of the time you don't love yourself because you are thinking the other person is better than you. ये रॉन्ग है।
Hmm, ओके। सर, बहुत पहले मैंने एक थियरी पढ़ी थी, हम अभी भी स्टेज 1 टू 4 के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है? uh, मैंने एक थियरी पढ़ी थी आयॉन्स के बारे में, कुछ नेगेटिव आयॉन्स के बारे में।
हाँ,
ये साइंटिफिकली प्रूवन थियरी है?
साइंटिफिकली प्रूवन थियरी है। Negative ions are generated, unfortunately that is also the theory, the negative ions are generated by various factors.
आयॉन्स क्या होते हैं? पर होते क्या हैं आयॉन्स?
Actually it's like what you say hormone की जैसे है कि सेल का स्वरूप बदला जाता है, लेकिन आप जैसे मेकअप करते हो तो आप वैसे नहीं देखोगे, कल दाढ़ी लगाया, मूछ लगाया तो आप अलग रहते हैं। तो ये सेल को पावर दिया जाता है और उनका शेप ये इसके वजह से निगेटिविटी आती है वो सेल्स में।
ओके।
तो एक बहुत सिंपल सा है, ये साइंटिफिक आंसर नहीं है ये, लेकिन this is what happens. So they get the power, negative ions, to destroy.
एक मैं मैं इंजीनियरिंग पर्सपेक्टिव से ions, I don't know now if physics के ions are also biological ions, maybe it will be.
ठीक है,
Basically अगर एक एटम से आप एक इलेक्ट्रॉन निकाल देते हो, uh, नहीं सॉरी, आप एक इलेक्ट्रॉन ऐड करते हो, बेसिकली उसका इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर बदल देते हो, तो फिर वो एटम मेरे ख्याल से एक आयन बन जाता है।
बराबर,
I believe that is the
that is how it is. But that करने के लिए जो केमिकल लगता है वो केमिकल अपने बॉडी में आप खुद जनरेट करते हो या जीन्स जनरेट करता है।
जी
ये केमिकल रिएक्शन है।
ओके
सो केमिकल रिएक्शन तो अपने आप नहीं होएगा, कुछ तो कारण रहना चाहिए। सो ये केमिकल रिएक्शन होने के लिए या तो जीन रिस्पॉन्सिबल है, या आपके एडिक्शन रिस्पॉन्सिबल है, या तो स्ट्रेस रिस्पॉन्सिबल है। दुर्भाग्य से मैं वापस वापस वही स्ट्रेस पे आ रहा हूँ, but that is what I mean, if at all इसमें से कोई किसी को मैसेज मिले तो आप ये चीज़ें मत करो और start loving your body, do something which will be कि जो आपके शरीर को मदद करे। एक्सरसाइज करो, अच्छा फूड खाओ, स्ट्रेस लेवल कम करो। एक दिन में नहीं होएगा, टाइम लगेगा, लेकिन है ना, आप हार्ट को संभालने के लिए क्या क्या करते हो, तो आप अपने शरीर को पूरा तरह से संभालो, हो जाएगा।
जी, ओके। um, तो बेसिकली स्टेज 1 टू 4 का लॉजिक ये है कि वो सेल ग्रोथ की स्पीड बढ़ती है, मतलब अगर स्पीड बहुत तेजी से बढ़ रही है मतलब आप स्टेज 4 तक पहुँच गए हो।
स्पीड के ऊपर डिपेंडेंट है। हाँ, बट वो एक्चुअली ओनली दस परसेंट में दिखता है। ये स्लोली प्रोग्रेस होता है, ये ओवर करीबन दो डेढ़ दो महीना तो मिनिमम लगता है, और ये डेढ़ दो महीना आपके पास हाथ में रहता है।
ओके, कि, कितना टाइम?
तो नॉर्मली जैसे ही आपको एक छोटा सा गांठ आ गया तो आप उसको निगलेक्ट करेंगे, दो महीने के बाद उसका डबल क्या थ्री, थ्री टाइम्स होने वाला है। सो फर्स्ट स्टेज का आपने यहाँ पे पैच आ गया, देख रहे हो, आपको छाले आ गए, आपको नमक वाली चीज़, नमकीन चीज़ वहाँ पे खाने में तकलीफ हो रहा है, आप नहीं जा रहे डॉक्टर के पास, पंद्रह दिन ट्रीटमेंट लिया, नहीं आ रहे, छाला बढ़ने ही वाला है। तो ये जो फर्स्ट स्टेज का एडवांटेज है वो अपने आप खुद डाल रहे हो। क्या है वो डर है, वो मन से निकालो, जो भी है फेस करो। अगर फर्स्ट स्टेज में कैंसर भी निकला, क्यों हम लोग इंसिस्ट करते हैं, चलो तुम्हारी में जीनेटिक्स है कि तुम्हारे फादर को है, आप खुद की माँ को नहीं सिलेक्ट कर सकते, आप आपके बाप को नहीं सिलेक्ट कर सकते, माँ और बाप को दोनों को कैंसर है तो बच्चे को होने ही वाला है। बट देन एटलीस्ट कोशिश करो कि फर्स्ट स्टेज में डिटेक्ट हो जाए,
अगर दोनों पेरेंट्स को है कैंसर तो पक्का,
तो चांसेस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है,
अगर आपने खुद का ख्याल भी रखा तो भी।
तो भी हो सकता है। वो जीन्स का ट्रांसफॉर्मेशन है। तो जेनेटिक कॉज मैंने जैसे बोला कि 80% ऑफ द कैंसर्स जो है वो अपनी आदतों से होता है, और 20 कैंसर, अभी छोटा बच्चे में कैंसर क्यों होता है, तो जीन्स के वजह से होता है, जेनेटिक ट्रांसफॉर्मेशन की वजह से होता है। ये वो उसके ऊपर आपका कंट्रोल नहीं है, बट जो भी है वो फर्स्ट स्टेज या सेकंड स्टेज में डिटेक्ट करो। जैसे हार्ट का बीमारी है, अभी मेरे पेरेंट्स को कभी ज़िंदगी में कोई हार्ट का बीमारी नहीं था, इट डजेंट की मीन कि मेरे को नहीं आएगा, क्योंकि मेरा स्ट्रेस लेवल और उनका स्ट्रेस लेवल काफ़ी, मेरे फादर बैंकिंग में जनरल मैनेजर थे, नौ से लेके छः बजे तक काम किया, छः बजे घर आ गए, फ़ोन नहीं, कुछ नहीं, मोबाइल नहीं थे। हम लोग तो रात को बारह बजे बजते रहता है, अरे उठो, ये पेशेंट ब्लीड हो रहा है, उसको अच्छा नहीं हो रहा है, तो स्ट्रेस तो अलग है। तो ऐसा भी मैं नहीं सोच सकता कि मेरे पेरेंट्स को हार्ट का बीमारी नहीं तो मेरे को नहीं होएगा, ऐसा नहीं है।
हम्म।
लेकिन अगर मेरे पेरेंट्स को हार्ट का बीमारी है तो मेरे को तो हंड्रेड परसेंट आने वाला है, तो मैं ज़्यादा प्रिकॉशन लूँ।
Okay, coming to stage three and four, I am assuming कि बेसिकली ट्यूमर की साइज बढ़ जाती है, पर स्टेज फोर में वो ट्यूमर के जो कैंसरस सेल्स होते हैं वो आपके ब्लड स्ट्रीम में एंटर हो जाते हैं, करेक्ट?
बराबर है, करेक्ट।
और आपके नर्वस सिस्टम में आई बिलीव
नर्वस सिस्टम में जाते हैं, लिवर में जाते हैं, लंग्स में जा, फेफड़े में जाते हैं, रेन अपने बोन्स में जाते हैं।
क्या करते हैं वहां जाकर?
वहाँ जाके वो वो ऑर्गन डिस्ट्रॉय करते हैं और उनको बढ़ने के लिए खाना लगता है, तो वो आपके अंदर जाके पूरे ऑर्गन्स डिस्ट्रॉय करते हैं, तो लीवर का फंक्शन कम हो जाता है, लंग का फंक्शन कम हो जाता है।
मतलब आपके बॉडी को अंदर से खा रहे हैं।
खा रहे अभी लंग्स के जो इतने सेल्स है, सपोज आप समझ लो कि जगह इतना है, उस जगह में पूरे नॉर्मल सेल्स है, उनका आधा नॉर्मल सेल ये कैंसर के सेल ने भर दिया, वो सेल को मालूम नहीं है लंग का फंक्शन क्या है, वो लंग का फंक्शन नहीं कर सकते, तो आपको सांस लगना चालू हो जाता है। या लीवर में गए तो लीवर का काम क्या है कि आपका खाया हुआ फूड डाइजेस्ट करे, लेकिन आपका फूड डाइजेस्ट ही नहीं होता क्योंकि लीवर का आधा उसने भर दिया है, तो डाइजेशन नहीं होता, डाइजेशन नहीं हुआ तो भूख नहीं लगती, भूख नहीं लगा तो आपका वजन कम हो जाता है। तो इट्स अ कैस्केडिंग इफेक्ट, ये कैस्केडिंग इफेक्ट है। ये सेल्स का एक ही काम है कि जो अवयव है आपके नॉर्मल, उनका काम बंद करे, मशीन में जाके घुस जाए और लफड़ा करे, बस यही है। और इसकी वजह से, और कैंसर को सब लोग जो डरते हैं ना, वो इसलिए डरते हैं कि कैंसर के पेशेंट जब फोर्थ स्टेज में जाते हैं या यू नो डेथ के सामने जाते हैं, उनका ब्रेन इंटैक्ट रहता है। आपको हार्ट अटैक आ गया, आपको ब्रेन में कुछ हो गया, आपका माइंड कॉन्शियस नहीं है, तो क्या फर्क पड़ता है? शरीर को जो यातना हो रही है वो समझता नहीं है। कैंसर में एंड तक वो यातना समझते रहते because your brain remains intact. Brain में बहुत कम कैंसर जाते हैं, लंग कैंसर हुआ वो जा, बाकी के कैंसर जाते नहीं, तो आपका मेंदू साबित है, यानी आपको सब समझ रहा है आपके शरीर को क्या हो रहा है, और ये पेनफुल है, इसलिए फोर्थ स्टेज तक नहीं जाना चाहिए। बट ये डरावना काम नहीं है, basically this is all avoidable, और अभी भी काफ़ी ड्रग्स आए हुए हैं। सो कैंसर अभी भी फर्स्ट स्टेज सेकेंड स्टेज में नाइन्टी परसेंट क्यूरेबल है, एंड अपना जो जॉब है वो यही है कि पहले और सेकेंड स्टेज में डिटेक्ट करें।
ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं टीआरएस क्लिप्स हिंदी पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।